नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने YouTube चैनल पे। आज है 12 मार्च 2023। आज की पहले पाली का पेपर SSC CHSL exam का सफलतापूर्वक संपन्न हो चुका है। सभी जीके जीएस करंट अफेयर के सटीक क्वेश्चन आज के इस वीडियो में कराए जाएंगे। अगर आपका पेपर आगे की शिफ्टों में लगा हुआ है तो ये सभी प्रश्न आप सभी के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। अंत तक बने रहें। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लें।
दोस्तों जितने भी क्वेश्चनों के आंसर आप सभी को आते हो, आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। पहला क्वेश्चन है आप सभी के सामने इस प्रकार से कि नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर है मछली उत्पादन से। नीली क्रांति का संबंध है मछली उत्पादन से। वहीं आप सभी को कमेंट में आंसर करना है कि श्वेत क्रांति का संबंध किससे है। नीली क्रांति का है मछली उत्पादन, मत्स्य उत्पादन से। श्वेत क्रांति का किससे है? आप लोग आंसर में कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर करें। पहला दूसरा क्वेश्चन इस प्रकार से है, अमीर खुसरो का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो आपको बता दें अमीर खुसरो का जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ था, उत्तर प्रदेश के एटा शहर में हुआ था। तो यहाँ पे राइट आंसर था एटा। एटा यहाँ पे सही उत्तर था। अमीर खुसरो का जन्म जो है उत्तर प्रदेश के एटा शहर में हुआ था। अगला क्वेश्चन है त्रिपिटक किस धर्म का पवित्र ग्रंथ है? तो आपको बता दें दो ग्रंथ हैं, एक तो बौद्धों का है त्रिपिटक और एक जो है वो है अंग, जो कि किनका है? जैनों का है। तो आप लोगों को दोनों याद रखना है कि जैनों से रिलेटेड है अंग, जबकि त्रिपिटक है ये बौद्धों का है। ठीक है, तो यहाँ पे त्रिपिटक किस धर्म का पवित्र ग्रंथ है? तो त्रिपिटक जो है ये आपका बौद्ध धर्म का काफ़ी पवित्र ग्रंथ है। अगला क्वेश्चन है बेकिंग सोडा के रूप में जाना जाता है। तो आपको बता दें बेकिंग सोडा के रूप में जो है सोडियम बाइकार्बोनेट को जाना जाता है। इसका फॉर्मूला आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। साथ ही साथ बिना बुझे चूने, जी हाँ दोस्तों बिना बुझे चूने का आप लोगों को रासायनिक सूत्र आप लोगों को लिखना है कमेंट सेक्शन में। बिना बुझे चूने का यहाँ पे आप लोग रासायनिक सूत्र जरूर लिखें कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन है पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? तो आपको बता दें पागल कुत्ते के काटने से हाइड्रोफोबिया, पागल कुत्ते के काटने से हाइड्रोफोबिया रोग होता है। सही उत्तर हो जाएगा हाइड्रोफोबिया। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, लोकसभा का अध्यक्ष किसके द्वारा चुना जाता है? तो आपको बता दें लोकसभा का जो अध्यक्ष है ये लोकसभा के सभी सदस्य मिलकर उसका चुनाव करते हैं। लोकसभा का अध्यक्ष का चुनाव लोकसभा के सभी सदस्य मिलकर करते हैं। अगला क्वेश्चन है कौन सा लेख जम्मू और कश्मीर के विशेष दर्जे से संबंधित है? तो आपको बता दें जो लेख 270 है, जिसको हम लोग अनुच्छेद 270 भी बोल सकते हैं, अनुच्छेद 270 जो है ये आप लोगों का जम्मू और कश्मीर के विशेष दर्जे से संबंधित है। आप लोगों का आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 270। आप लोगों को आंसर करना है कि अनुच्छेद 110 किससे रिलेटेड है। कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर करें, काफ़ी बार पूछा जा रहा है। कपास के लिए कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त होती है? कपास उत्पादन के लिए कौन सी मिट्टी सबसे ज़्यादा सही मानी जाती है? तो आपको बता दें कपास उत्पादन के लिए जो रेगुर मिट्टी होती है रेगुर मिट्टी सबसे सही मिट्टी मानी जाती है। कपास उत्पादन के लिए रेगुर मिट्टी सबसे सही मिट्टी मानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, पेशाब का रंग जो है पीला क्यों होता है? तो यूरोक्रोम होता है, उसी के कारण यहाँ पे जो पीला रंग है ये हम लोगों को दिखाई पड़ता है। अगला क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, भारत में सबसे बड़ा नदी बेसिन कौन सा है? तो आपको बता दें भारत में सबसे बड़ा जो नदी बेसिन है ये गंगा बेसिन है। गंगा बेसिन यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। भारत में सबसे बड़ा नदी बेसिन जो है ये गंगा बेसिन है। गंगा बेसिन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो आपको बता दें विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील जो है ये है सुपीरियर झील। सुपीरियर झील यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील जो है यह है सुपीरियर झील। सुपीरियर झील यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। पहले आम चुनाव जो है ये किस वर्ष हुए थे? तो पहले बार जो है आम चुनाव कब हुए थे या किस वर्ष हुए थे? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर था उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। 1951 में, 1951 यानी कि उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार आम चुनाव हुए थे। उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में पहली बार आम चुनाव हुए थे। पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके बीच में लड़ी गई थी? तो यहाँ पे आपको बता दें पानीपत की तीन लड़ाइयाँ काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। आप लोगों को बता दें फर्स्ट लड़ी गई थी बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, सेकंड आपका अकबर और हेमू के बीच में। फर्स्ट लड़ी गई थी 1526 में, सेकंड 1556 में, और थर्ड जो पानीपत का तीसरा वॉर है ये कब लड़ा गया तो किन के बीच में लड़ा गया था? आप लोग आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, ठीक है। थर्ड जो पानीपत की तीसरी लड़ाई है ये कब लड़ी गई थी, किस सन में लड़ी गई थी और किनके बीच में लड़ी गई थी, ये आंसर कमेंट सेक्शन में आप लोगों को आंसर करना है। पानीपत की दूसरी लड़ाई की बात कर लें तो 1556 ईस्वी में ये अकबर और हेमू के बीच में लड़ी गई थी और 1526 में पहली लड़ाई लड़ी गई थी आ, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो आपको बता दें भारतीय राज्यों में राज्यपाल की जो नियुक्ति है ये राष्ट्रपति के हाथों में होता है। ये फैसला कि राष्ट्रपति किसको नियुक्त करता है, तो राष्ट्रपति द्वारा जो है राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। तो सही उत्तर हो जाएगा राष्ट्रपति भारतीय राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति करता है। अगला क्वेश्चन है, सरकारिया आयोग का संबंध किससे है? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर हो जाएगा केंद्र राज्य संबंधों से। सरकारिया आयोग का जो संबंध होता है वो केंद्र और राज्य के बीच में संबंधों को स्थापित करना होता है। सही उत्तर हो जाएगा केंद्र राज्य संबंधों से होता है। अगला क्वेश्चन है, कायदे आजम किसे कहा जाता है? तो कायदे आजम जो है ये आपका मोहम्मद अली जिन्ना को जो है कायदे आजम के नाम से जाना जाता है। मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम के नाम से जाना जाता है। मोहम्मद अली जिन्ना यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो आपको बता दें भारत के पहले जो मुख्य चुनाव आयुक्त थे ये थे आपके सुकुमार सेन। भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। सुकुमार सेन यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जादुई माया और वशीकरण का वर्णन किस वेद में है? तो आपको बता दें जादुई माया और वशीकरण वेद का जो वर्णन है ये अर्थवेद से है। जादुई माया और वशीकरण का वर्णन जो है अर्थवेद में मिलता है। सबसे जो पुराना वेद है वो कौन सा है? आपको पता होगा कि चार वेद हैं। चारों वेदों के आप लोग नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। चार वेद कौन कौन से आंसर में आप लोग कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर करें, ठीक है। और जो सबसे पुराना वेद है वो कौन सा वेद है? तो आपको बता दें वह है आपका ऋग्वेद। ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है, ठीक है। सामवेद, अर्थवेद और ये कौन सा होता है, ये आप लोग आंसर में कर, चारों वेदों के नाम आप लोग आंसर में करेक्ट करेक्ट लिखना है, अर्थवेद, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है आप लोगों का, महाभारत का फारसी अनुवाद जो है किसने किया था? महाभारत का फारसी अनुवाद किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। और ये किसने किया था ये भी पूछा जाता है, तो आपको बता दें ये जो है रज़्मनामा के नाम से जाना जाता है। महाभारत का जो फारसी अनुवाद है ये रज़्मनामा के नाम से जाना जाता है। और सबसे पहले इसका जो अनुवाद है फारसी भाषा में किसने किया था, इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। विटामिन से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहा है, विटामिन ए की कमी से क्या होता है? तो आंखों संबंधित जितने भी बीमारियां होती हैं विटामिन ए से संबंधित होती है, आंखों की रोशनी कम हो जाना, ठीक है, संक्रमण संबंधी। और वहीं बात कर ली विटामिन सी की कमी से क्या होता है, स्कर्वी रोग होता है। डी की कमी से क्या होता है, सूखा रोग, ठीक है, रिकेट्स बोलते हैं। इसी प्रकार से आप लोगों को सभी विटामिन की कमी से होने वाले रोगों को नाम पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, कौन लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है? तो जितने भी क्षार होते हैं ये सभी लाल लिटमस पत्र को जो है नीला कर देते हैं। क्षार जितने भी होते हैं ये लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं।